वर्कम तो मैं चैनल गनिट साथ माई नेम इस एंज़ श्रिवास्तर अग तोड़े आई विल टीच यू वन टॉपिक अब वन टॉपिक इस हाव टू मैटिप्लाइ अनमबर नियो हंड्रे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो साइन में बेल आइकन है उसको भी प्रेस करें तो अब हम स्टार्ट करते हैं तो अब हम केस हमारा वन देखते हैं जो की है बोथ नमबर्स आर लेस तें 100 और नियो 100 तो हम इसका एग्जांपल देख लेते हैं तो हम यहां 3 लिख लेंगे अब हमें इसको इससे माइनस करना है या इसको इससे माइनस करना है आंसर तो सेम ही आएगा तो इसका अंसर आजएगा 95 और जब हम माइनस को माइनस से पर्टिप्लाइ करते हैं तो प्लस आता है तो 2, 3 जा 6 तो हम यहाँ 0,6 लिख देंगे तो यही हमारा answer हो जाएगा तो अब हम हमारा दूसरा example देखते हैं हमारा दूसरा example देखते हैं 96 into 91 तो यह हमारा example number 2 है हम यह भी लिख लेंगे तो 96 कितना कम है? 4 कम है तो हम यहाँ 4 लिख लेंगे और 91 कितना कम है? 9 का मैं तो हम यहां 9 लिख देंगे और इसको इससे माइनस करेंगे और इसको इससे माइनस करेंगे आंसर तो जैसे कि मैंने आपको बता है सेमी आएगा तो आंसर इसका 87 आएगा अब जैसे कि मैंने भी आपको बता रहा कि माइनस इंटू माइनस करते तो प्लस आता है तो 940 36 तो यही हमारा answer आज़ेगा तो अब हमारा case 1 खतम हो गया है शायद आपको यह समझ में आई गया होगा तो अब हमारा हम case 2 देख लेते हैं तो परा case 2 है both numbers are greater than 100 और near 100 तो अब हम इसके भी examples देखेंगे तो हम example number हमारा लीका 1 देख लेते हैं तो हमारा example number 1 है 102 x 105 तो उसमें हमें देखने था कितना कम है उसमें हमें कितना ज्यादा है तो 102 कितना ज्यादा है two ज्यादा है तो हम यहां लिख देंगे two और 105 कितना ज़ादा है obviously 5 भी आएगा तो हम यहाँ 5 लिदेंगे और हम इसको इससे प्लस करेंगे इसको इससे प्लस करेंगे answer जैसे कि मैंने आपको बताए same ही आएगा तो हम यहाँ 107 लिदेंगे और 5 तो जाए 10 आजाएगा तो हम यहाँ 10 लिख देंगे यही हमारा answer आजाएका तो अब हम हमारा example number 2 देख लेते हैं ओके example number 2 देख लेते हैं तो हमारा example number 2 है 104 into 101 जैसे कि हमारे यह example number 2 है तो यह कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है तो plus 4 लिख देंगे और यह कितना ज्यादा है? तो हम यहाँ लिख देंगे और इसको इसे प्लस करेंगे या इसको इसे प्लस करेंगे आंसर तो सेम ही आएगा तो आंसर हमारा आजाएगा 105 और 4 इंटू 14 होता हम यहाँ 04 लिख देंगे यही हमारा आंसर हो जाएगा ओकी अब हम हमारा केस 3 देखेंगे तो अब हम इसके भी example देख लेते हैं तो हम example number 1 देख लेते हैं तो हमारा example number 1 है 102 into 98 जैसे कि हमारा ये example number 1 है तो ये कितना जादा है plus 2 और ये कितना कम है minus 2 ओकी तो अब हमें इसको इसे plus करना या इसको इसे minus कर देना तो answer आएगा hundred और हमें इसको solve करना है अब तो हम two two is a four और plus को अगर हम minus से multiply करते हैं तो minus आता है तो two two is a four minus four आया तो अब हम इसमें 2 zero बढ़ा देंगे और minus का four कर देंगे तो ten minus four six आएगा और हमने जो इससे borrow किया था वो nine nine और nine आजाएगा और इससे में हमने borrow किया था तो यहाँ zero बच जाएगा तो ये हमारा इसका answer आजाएगा अब हम example number two देखते हैं तो मैं example number two देख लेता है तो उम्मीद है कि आपको example number one समझ में आई गया होगा तो मैं example number two देख लेता है ओके जैसे कि ये हमारा example number two है तो 109 कितना जादा है प्लस nine और 99 कितना कम है माइनस one ओके तो अब हम इसको इससे प्लस करेंगे नहीं तो इसको इससे माइनस करेंगे तो answer तो 108 ही आएगा अब हमें इसको solve करना है nine into one nine into one nine और प्लस into minus हमारा minus आता है तो minus का nine आगया अब हम इसमें दो zero बढ़ाएंगे और minus का nine करेंगे तो ten minus nine one nine और यहापर हमने इसको भी carry लिया अब लिया था तो seven और यहाप one zero यही आज़ेगा तो यह हमारा answer हो गया तो उम्मीद है कि आपको case one case two और case three समझ में आया होगा ओकी बाई